तो कांग्रेस को रिवाइव कैसे किया जाए, इसके लिए अगर कांग्रेस के आपसी नेता कुछ बैठ के अगर प्लानिंग करें, जी ट्वेंटी थ्री तो यही कह रहे हैं कि कांग्रेस का भला सोचने के लिए एक हमने समूह बनाया है।
अभी उसके लिए, अभी उसके लिए, अभी अभी एक चिंतन शिविर हो रहा है जिसमें मेरे को social justice and empower empowerment जो का एक कमेटी बनी उसमें अभी डाला है हमें, मेरे को भी डाला है, राजेश लिलोठिया को भी डाला है, जो हम एससी के जो हमारे राष्ट्रीय चेयरमैन हैं। और हम हमें जो है जूम पे भी हमारी कल मीटिंग है, उसमें ऑर्गेनाइजेशन पे हम बातचीत करेंगे, उसमें हम अपने सुझाव देंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। उसमें आप तो सुझाव देंगे और तमाम तरीके के होंगे, लेकिन अब हरियाणा में अपनी पार्टी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, क्योंकि लोगों में तो अभी भी मैसेज है कि गुटबाजी तो खत्म नहीं हुई, चाहे चार कार्यकारी अध्यक्ष बना दिए, एक अध्यक्ष बना दिया, खत्म नहीं हुई है गुटबाजी।
देखो, मैसेज मैसेज एक मैसेज एक जाना चाहिए।
वो कैसे जाएगा?
लोगों को, हर नेता को सोनिया गांधी को नेता मानना चाहिए। किसी को ये नहीं कहना चाहिए मैं भावी मुख्यमंत्री हूँ। अगर हमने ही फैसला करना कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा तो सोनिया गांधी, राहुल गांधी जी क्या करेंगे? हमारे एमएलए चुन के आएंगे, वो चुनेंगे ना। देखिए, जब आदमी ओवर एम्बिशियस हो जाता है, जैसे कि हमारे अशोक तंवर जी ओवर एम्बिशियस हो गए थे, वो सब मंचों पर कहते थे कि ये भावी मुख्यमंत्री, मैं उनसे मना करता था ऐसा मत कीजिए, मैं तो छः दफ़ा एमएलए बना हूँ, आप तो दो बार एमपी बने हैं। उनके कई बार मैंने स्वाभाविक रूप से भी मैंने उनसे कहा था, अपनी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा को आप रख आप रख सकते हो, लेकिन उसको उजागर करना गलत है।
तो अभी तो ऐसा ही हो रहा है ना, अब सबको पता है कि भाई भूपेंद्र सिंह हुड्डा ही मतलब सब कुछ है, सर्वे सर्वा है कांग्रेस पार्टी।
अब मैं क्या कह सकता हूँ उसके बारे में, मैं कुछ नहीं कहूँगा इसके बारे में। ये काम सोनिया गांधी जी का है। आप दो हज़ार पाँच में सब लोग कहते थे चौधरी भजन लाल जी मुख्यमंत्री बनेंगे, क्या बने वो मुख्यमंत्री? तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा बने। तो किसी के कहने या ना कहने से मुख्यमंत्री नहीं बनता, कुछ नसीब में। दो हज़ार नौ में तो मैंने अपना मैंने खुद मना कर दिया, मुझे पता ही नहीं था कि मैं मुख्यमंत्री की दौड़ में हूँ। और हम हम माइनॉरिटी में थे, चालीस एम एल ए सिर्फ हमारे पास थे, और मेरे मेरे को जो है, मैं अंधेरे में था कि मेरा नाम भी पैनल में, मैंने जाकर भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी का नाम ले दिया। मुझे बाद में बताया गया कि साहब आपका भी नाम था, मैंने कहा मुझे आप पहले बता देते तो मैं कह देता, ठीक है, लेकिन मेरे नसीब में नहीं था।
हम्म
तो कुछ नसीब में भी तो होना चाहिए ना, है?
हम्म
अब मेरे नसीब में नहीं है तो नहीं है।
हाँ।